और और कैसे कैसे वेरियंट आ सकते हैं दियान से देखना में पॉलोइंग इस दा मार्केट दिमांड ठीक है कैल्कुलेट को इफिशेंट ऑफ प्राइस से प्राइस से प्रॉप नॉर्मल विश्चिन वेन प्राइस इंक्रीजेस फ्रॉम थ्री तो फाइव तो आपको तो ट्राइट टु अंडर्स्टाइड देखेस्टेन है तो वह क्या पूछ रहे है कि प्राइस तीन से जब पाच हुआ जब प्राइस तीन रुपे था तो कॉंटिटी क्या थी डिमांड जब फाइव रुपीज हो गया तो कॉंटिटी क्या है कि डिल्टा पी निकाल लेंगे डिल्टा क्यों निकाल लेंगे कोई भी डाउट समझ आया क्या हुआ कि seven suppose originally price product was being sold at originally we quantity demanded was 1000 14 changes to 14 अच्छा नमेंड दिखर हुआ हुआ वन सेवन्टी से एस ओरटीन है यह टाइपिंग अरवन ना हूं वैल्यूज में एर्र वैल्यूज में एर्र सर्फ क्या एर्र है ढूड़नें यह 10 रुपीज अब तब यह दोड़ेना वारा कहां करी रहे हैं एक फ्लॉर तो पूरा करें लिटा क्यों क्या है 500 डेल्टा पी ओरिजनल प्राइस और इसमें कॉंटिटी आए नहीं है विश्वेंटीन मतलब एडर कुछ और रही है पाइवन्ट्रेड एडर है तेगा ना अब वो सेवेंटीन भी हो सकता है यह वन पॉर्ट्रेड लुटा है एडर है क्वेश्वेंट में एडर है यह तो गन्तार्म करें ना एडर है हाँ एडर है एडर है शोसे है एडर है